हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में एक बार फिर से बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप trendline ड्रॉ कर सकते हैं, how to draw trend line. इसके ऊपर हमने ऑलरेडी तीन वीडियो बना रखा है। अगर आपने वो सारा वीडियो नहीं देखा है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और आप आई बटन पे भी क्लिक करके देख सकते हैं। तो हमने trendline के ऊपर बेसिक से स्टार्ट किया है और अब हम यहाँ पे एडवांस लेवल तक पहुँच चुके हैं। तो अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो सबसे पहले आप वो बेसिक वाला वीडियो जाकर देख लीजिए, तब आपको यहाँ पे अच्छे से समझ में आएगा। और यहाँ पे हम trendline के ऊपर रेगुलर बेसिस पे बात क्यों करें और इतने सारा वीडियो क्यों बना रहे हैं, इसलिए बना रहे हैं क्योंकि अगर आप trendline समझ जाएंगे तो आप मार्केट के मूवमेंट को समझ सकते हैं, मार्केट के साइकोलॉजी को समझ सकते हैं, मार्केट क्या कहना चाह रहा है उसको आप समझ सकते हैं, इसके प्राइस एक्शन को आप समझ सकते हैं। ओवरऑल मार्केट के बारे में आपको एक कंप्लीट आइडिया मिल जाएगा जो कि आपको अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बनाने में हेल्प करेगा। इसलिए यहाँ पे हम trendline को समझने की कोशिश करते हैं और साथ ही साथ ये आपको एक strong support level, resistance level, इसका भी आइडिया दे देता है। अगर आपको वो पता चल जाता है तो उससे भी काफ़ी हद तक आप ट्रैप होने से भी बच सकते हैं। तो ये आपको मल्टीपल फ्रंट पे हेल्प करता है, इसलिए आपको trendline ड्रॉ करना आना चाहिए अगर आप स्टॉक मार्केट में लंबे समय तक बने रहना चाहते हैं तो। तो चलिए देखते हैं कैसे हम trendline ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं हम वेन इंडस्ट्री के डेली चार्ट पे आ रहे हैं और आप trendline किसी भी टाइम फ्रेम में ड्रॉ कर सकते हैं। इसको आप पाँच मिनट, पंद्रह मिनट, तीस मिनट, वन आवर किसी भी टाइम फ्रेम में ड्रॉ कर सकते हैं। इसके लिए कोई लिमिटेशंस नहीं है कि आपको ये डेली टाइम फ्रेम में ही ड्रॉ करना पड़ेगा, लेकिन आप जितना ऊपर वाला टाइम फ्रेम जाएंगे आपका trendline का मैच्योरिटी उतना ज़्यादा मिलेगा। तो यहाँ पे आपको चार्ट पे कुछ दिख रहा है, बहुत सारे लोगों को नहीं दिख रहा होगा, लेकिन बहुत सारे लोग यहाँ पे एक पैटर्न समझ रहे होंगे। और यहाँ पे हम सितंबर से उठा रहे हैं, सितंबर 2021 से उठा रहे हैं और ऑल द वे हम कब तक जाएंगे, मई 2022 तक जाएंगे, यानी प्रीवियस जितना भी एक्शन हुआ सबको हम trendline के बेसिस पे समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हाई बना है, इससे ऊपर आपका ये हाई बना है, इससे ऊपर ये हाई बना है, इससे ऊपर ये हाई, इससे ऊपर ये हाई और इससे ऊपर ये हाई, मतलब ये पूरा का पूरा आपका हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। कंटिन्यू है, इसको समझने में कोई दिक्कत नहीं है। पूरा का पूरा आपका क्या हो रहा है, हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। सिमिलरली अगर आप नीचे साइड की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे लो बना है, इससे ऊपर लो है, इससे ऊपर ये लो बना है, इससे ऊपर ये लो है, इससे ऊपर ये लो है, इससे ऊपर ये लो, मतलब नीचे में आपका हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। तो यहाँ पे हमें दो चीज क्लियर हो गया, ऊपर में हायर हाई और नीचे में हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन एकदम कंटिन्यू दिख रहा है। तो यहाँ पे हम trendline kaise draw karen, इन सारे हाई को ज्वाइन करते हुए एक trendline ड्रॉ करेंगे और इन सारे लो को ज्वाइन करते हुए एक trendline ड्रॉ करेंगे। हमारा trendline आपका इस तरीके का होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमें एक और चीज देखने को मिल रहा है इसके बीच में।
इसके बीच में क्या हमें देखने को मिल रहा है वो भी आपको समझना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे हमारा एक लाइन ऐसे होगा, ठीक है, जो लाइन जा रहा है वो कंटिन्यू है, उसके साथ साथ एक लाइन यहाँ पे ऐसे भी जाएगा, ठीक है। ये आपका क्या फॉर्म कर रहा है, ये आपका एक असेंडिंग ट्रायंगुलर पैटर्न फॉर्म कर रहा है, यानी यहाँ पे हमें एक असेंडिंग ट्रायंगल का फॉर्मेशन देखने को मिल रहा है। और, इस, और इसको भी हमने कैसे आइडेंटिफाई किया, हमने trendline ड्रॉ करके आइडेंटिफाई किया। मतलब यहाँ पे हमें एक पैरेलल चैनल देखने को मिलेगा और उसके बीच में हमें एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का भी फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। तो इसको हम trendline ड्रॉ करके बताते हैं रियल मायने में कैसे trendline ड्रॉ करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम क्लियर कट आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आपका हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन है और नीचे में लोअर लो पैटर्न का फॉर्मेशन दिख रहा है और यहाँ पे आपका एक पैरेलल चैनल का फॉर्मेशन हुआ है। और ऊपर वाला आपका क्या काम करेगा, रेजिस्टेंस के रूप में काम करेगा, और लोअर वाला, नीचे वाला आपका क्या काम करेगा, नीचे वाला आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा। इसके बेसिस पे हम कैसे ट्रेड ले सकते हैं कैश मार्केट में, फ्यूचर्स में, ऑप्शंस में, उस सब पे हम आएंगे। सबसे पहले आप इसको समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, एक आपका असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न का भी फॉर्मेशन हो रहा है इस पैरेलल चैनल के बीच में। तो ये सब भी आपको देखना पड़ेगा और ये बारीकी से आपको सीखना पड़ेगा। ये थोड़ा सा एडवांस लेवल है, इसलिए यहाँ पे मैं आपको सारा कुछ डिटेल से बता रहा हूँ। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो इसके ऊपर हमने तीन वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, आप वहां से शुरुआत कीजिए। अब यहाँ पे देखिए ये लाइन है, ये भी आपका क्या बन रहा है, एक आपका हायर लो पैटर्न बना रहा है और ऊपर में ये trendline है, ये आपका एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बना रहा और यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिल रहा और ये जो ब्रेकआउट मिल रहा दोनों के बेसिस पे, असेंडिंग ट्रायंगल के बेसिस पे और पैरेलल चैनल के बेसिस पे हमें सेम जगह पे क्या मिल रहा है, ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। एकदम क्लियर कट यहाँ पे हमें ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। वो तो ब्रेकआउट है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट और वहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जाएंगे और जो भी उससे पहले का लोएस्ट पॉइंट है इसको हम as a stop loss use करेंगे। तो यहाँ पे कैसे एंट्री लेना समझ में आ गया। और यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपका प्राइस कहाँ पे है, 200 करीब। तो अगर ये एफ एन ओ स्टॉक्स होता तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, 200 का कॉल ऑप्शंस यहाँ पे हम आसानी से बाई कर सकते थे और फ्यूचर्स में रहता तो फ्यूचर्स में बाई कर सकते थे, स्पॉट में बाई करना तो बाई कर सकते, डिलीवरी में बाई करना तो यहाँ पे भी आप कर सकते थे, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये जो पैरेलल चैनल है इसके बीच में हम कैसे ट्रेड ले सकते हैं। इसके बीच में आप, इसके बाद यहाँ पे हमारा पैरेलल चैनल का फॉर्मेशन हो जाता, एक हाई यहाँ पे, दूसरा हाई यहाँ पे, इस दोनों हाई को ज्वाइन करते हुए trendline ड्रॉ हो जाएगा। लो यहाँ पे, लो यहाँ पे, लो यहाँ पे, इन तीन लो को भी ज्वाइन करते हुए trendline ड्रॉ हो जाता। मतलब इस पॉइंट तक मेरा क्या हो जाता, ये trendline बन के तैयार हो जाता। अब यहाँ पे क्या करते हैं, सपोर्ट लेवल के पास आएगा तो क्या करेंगे, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जा सकते हैं।
अगर एफ एन ओ स्टॉक्स है तो आप यहाँ पे at the money call options उठा सकते हैं। उसके बाद ऊपर जाता है तो यहाँ पे आप सेल कीजिए, एफ एन ओ स्टॉक्स है तो at the money put options आप बाई कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप बाई करते हो तो टारगेट प्राइस हमारा ये रहेगा, और यहाँ पे आप सेल करते हो तो टारगेट प्राइस ये रहेगा। नहीं तो यहाँ पे एक trendline आ गया तो इस trendline को भी यहाँ पे हम अपना टारगेट प्राइस के रूप में काउंट करते चलेंगे और यहाँ पे हम अपना प्रॉफिट बुक करते चलेंगे। ठीक है, यहाँ पे क्लियर समझ में आ गया। ये जो पैरेलल चैनल बना है इसके बेसिस पे हम कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। यहाँ पे आप सेल कर सकते हैं, यहाँ पे बाय, यहाँ पे सेल, उसके बाद यहाँ पे आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं और फिर यहाँ पे ब्रेकआउट दिया तो यहाँ पे आप बाई साइड की तरफ जा सकते हो। यहाँ तक का क्लियर है आपका। हमने कहाँ से उठाया, सितंबर से लेके आपका जुलाई तक का सारा कुछ क्लियर कर दिया। और यहाँ पे हम 2021 से पहले का, ये आपका 2020 सितंबर से है, हमने उस टाइम पे 2021 बोल दिया था, लेकिन ये 2020 सितंबर से है और ऑल the way मई 2022 तक हम जाएंगे। अब यहाँ पे हमने सितंबर से लेके जुलाई तक का जो भी मूवमेंट था उसको हमने trendline के बेसिस पे समझ लिया। अब हम इसके आगे का मूवमेंट को समझने की कोशिश करते हैं। अब यहाँ पे देखिए इसके आगे क्या कुछ हुआ है, इसके आगे सारा का सारा मैं आपको एक साथ ही बताता हूँ। इसके आगे देखिए यहाँ पे ये क्या है, हाई बना है, यानी हमें ब्रेकआउट देखने को मिला था इस लेवल के करीब। उसके बाद ऑल the way आपका 200 से 260 करीब गया था। और एक और चीज़ देखना, जो हमारा पैरेलल चैनल था वो क्या था, वो आपका अप ट्रेंड में ही था। ठीक है, आपका अप ट्रेंड में ही था और अप ट्रेंड होने के बावजूद भी ये हमें ब्रेकआउट दिया है, कहाँ पे, ऊपर साइड की तरफ ही ब्रेकआउट दिया है। तो ऑलरेडी अप ट्रेंड है और इस अप ट्रेंड में ऊपर साइड की तरफ ब्रेकआउट मिलता, मतलब प्राइस आपका बहुत तेजी से ऊपर साइड की तरफ जाएगा, यानी फास्ट मूव करेगा। उसके बाद देख सकते हैं प्राइस आपका ऑल द वे 220 से 260 270 के लेवल तक गया और बहुत तेजी के साथ गया। अब इसके बाद क्या हुआ, आपका एक हाई यहाँ पे बना, फिर इससे नीचे देख सकते हैं यहाँ पे हाई बना, फिर इससे नीचे यहाँ पे हाई बना, मतलब ये आपका लोअर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन कर रहा है। सबसे पहले क्या हो रहा था, हायर हाई था, वो पैटर्न ब्रेक हो गया। अब नीचे में क्या था, नीचे में भी आपका था हायर लो पैटर्न। अब नीचे में देखिए क्या कुछ हो रहा है, यहाँ पे हमारा एक सपोर्ट जोन डेवलप हो रहा है, ये हमारा एक सपोर्ट जोन बन जाएगा, यानी नीचे में जो हायर लो पैटर्न था दोनों डिसकंटिन्यू हो गया, यानी दोनों जो अपसाइड ट्रेंड वाला पैटर्न था वो डिसकंटिन्यू हो गया। तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक लाइन इस तरीके का ड्रॉ करेंगे और इस पॉइंट पे मेरा लाइन ड्रॉ हो जाएगा। उसके बाद जब प्राइस इसके करीब आएगा तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। अगर एफ एन ओ स्टॉक्स है तो at the money put options यहाँ पे हम बाई करेंगे। स्टॉप लॉस क्या होगा, ये हाईएस्ट पॉइंट स्टॉप लॉस होगा और यहाँ तक आया लेकिन प्राइस इससे नीचे ही था, लगभग 3-4 पॉइंट आपका नीचे ही था। यहाँ पे मैं आपको बता देना भी चाहूँगा अगर आप देखना चाहते हैं कि इस पॉइंट का हाईएस्ट पॉइंट क्या था, यहाँ पे देख सकते हैं 258 था और यहाँ पे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं लगभग 255 था, तीन पॉइंट से हमारा स्टॉप लॉस बच गया। और जनरली ऐसा होता नहीं है, अगर कोई पैटर्न फॉर्म कर रहा है तो वो जनरली हिट नहीं करता, अगर हिट करता है तो वहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जा सकते थे और इस पोजीशन तक हमारा ये जो सपोर्ट लाइन है ये भी ड्रॉ हो जाता और ऑल the way हम इस टारगेट प्राइस के लिए यहाँ पे जा सकते थे। ठीक है, यहाँ तक का प्राइस एक्शन क्लियर है और इसके बेसिस पे हम trendline ड्रॉ करके कैसे ट्रेड ले सकते हैं समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे मैं आपको trendline ड्रॉ करके बताता हूँ कि इन सब के बेसिस पे कैसे हम trendline ड्रॉ करेंगे। अब देखिए यहाँ पे भी एक लाइन ड्रॉ होगा, उसके बेसिस पे कैसे ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे वो यहाँ पे क्लियर समझ में आ गया। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद में यहाँ पे जो लोअर हाई पैटर्न है वो कंटिन्यू है, तो इसको लेके हमने एक trendline ड्रॉ किया। ये हमारा सपोर्ट जोन था जो कि मैंने ऑलरेडी आपको ड्रॉ करके बताया था। और यहाँ पे एक और चीज़ है जो मैं आपको थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पे देख सकते हैं ये भी एक आपका trendline बना और ये trendline आपका सपोर्ट के रूप में काम करेगा। ये आपका एक सपोर्ट लेवल आपको जनरेट करके दे रहा है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने सेल पोजीशंस लिया, ये टारगेट प्राइस था। अब इसको ब्रेक किया तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ जाएंगे। टारगेट क्या होगा, प्रीवियस प्राइस एक्शन देखिए, प्रीवियस प्राइस एक्शन आपको यहाँ पे दिखेगा। ये हमारा क्या होगा, टारगेट प्राइस, और इस टारगेट प्राइस को इसने आसानी से हिट किया। फिर प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ गया, यहाँ पे हम बाई करेंगे और टारगेट प्राइस क्या होगा, ये वाला टारगेट प्राइस होगा, इसको इसने आसानी से हिट कर दिया। तो यहाँ पे हम क्या करें, नीचे जा रहा है तो सेल साइड की तरफ जा रहे हैं, प्रीवियस जो भी सपोर्ट लेवल है उसको हम टारगेट प्राइस ले रहे हैं। ऊपर जा रहा है तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, बाई कर रहे हैं, ऊपर जो भी रेजिस्टेंस लेवल था वो हम टारगेट प्राइस रख रहे हैं। और देखिए कितनी आसानी से वहाँ पे हिट कर रहा है। वापस से नीचे आए, वापस से सेल करेंगे और ये जो लो पॉइंट बना है इसको हम टारगेट प्राइस रखेंगे, यहाँ तक आ गया, यानी इसने हमारा टारगेट प्राइस को आसानी से हिट कर दिया है। तो यहाँ पे हम मल्टीपल फ्रंट पे प्रॉफिट बना सकते हैं। किसके बेसिस पे, यहाँ पे हमने सिर्फ trendline ड्रॉ किया, मार्केट देखिए पूरा का पूरा उसको रिस्पेक्ट करते हुए जा रहा है। और इस trendline को अगर आपको चेक करना है तो मैंने क्या मेथड बताया था कि trendline आपने ड्रॉ किया तो उसको आप खुद से भी कैसे चेक कर सकते हैं। इसको हमने ड्रॉ कहाँ पे किया, इसको हमने ड्रॉ किया डेली चार्ट पे। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, टाइम फ्रेम चेंज करते हैं और इसको हम टू आवर के टाइम फ्रेम पे लाते हैं। अगर सारा कुछ सही रहा तो ये जो हमने trendline ड्रॉ किया एक परफेक्टली फिट बैठेगा, परफेक्टली सही trendline हमने ड्रॉ किया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइम फ्रेम को हमने क्या कर दिया, टू आवर का कर दिया। अब देखिए लाइन सारा कुछ वही ड्रॉ है, हमने कोई चेंजेस नहीं किया, पूरा का पूरा परफेक्टली फिट बैठ रहा है। पहले वाला भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी आपका हायर हाई और हायर लो पैटर्न कंटिन्यू है। इसके बाद ब्रेकआउट मिला, फिर आपका यहाँ पे लोअर हाई पैटर्न कंटिन्यू है। जो trendline है यहाँ पे सपोर्ट जोन बनाया, सपोर्ट जोन को रिस्पेक्ट किया, सपोर्ट जोन को ब्रेक किया, ये भी सपोर्ट लाइन था, इसको भी रिस्पेक्ट किया। यानी सारा का सारा trendline हमारा एकदम परफेक्टली फिट बैठ रहा है टू आवर के चार्ट में, जबकि इसको हमने ड्रॉ किया था डेली चार्ट में। तो आप यहाँ पे खुद से भी वेरीफाई कर सकते हैं जो हमने trendline ड्रॉ किया है सही है या नहीं है। तो उम्मीद करते हैं ये सारा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा और trendline का इस्तेमाल हम कैसे कर सकते हैं डिफरेंट मार्केट सिचुएशन में, यहाँ पे आपको क्लियरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए, ताकि इस तरह के वीडियो हम और भी रेगुलर बेसिस पे आपके लिए बनाते रहेंगे, जो कि आपको रियल टर्म्स ट्रेडिंग करते समय हेल्प करने वाला है।
सो, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।